Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. और आज के इस video में हम लोग हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है class 9th chemistry का, उसका एक और टॉपिक देखने वाले हैं जो कि है characteristics of particles of matter. This is a very simple topic. जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं मैटर के, उनको हम क्या कहते हैं, एटम्स कहते हैं। ये चीज़ हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब ये जो पार्टिकल्स हैं इनकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो हम आज की इस video में देखने वाले हैं। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, particles of matter have space between them. ये चीज भी मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ। हमने एक तो देखा था मैटर की डेफिनेशन में that anything that has mass and occupies space, यानी कि उसका कुछ मास है एंड कुछ वॉल्यूम वो ऑक्यूपाई कर रहा है, तो उस सब्सटेंस को ही हम मैटर कहते हैं। ऑल्सो अगर हम किसी भी मैटर की बात करें तो मैटर में छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स मिलके ही मैटर बनाते हैं। इन पार्टिकल्स के बीच में भी स्पेस एग्जिस्ट करती है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल हम देखते हैं, अगर हम पानी लेते हैं, this is water, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर पानी ले लिया। अब इसमें ना मैंने शुगर ऐड करी। Let's suppose हमारा जो पानी का लेवल है वो यहाँ पर तक है, 200 मिलीलीटर है, ठीक है। इसमें बहुत सारी शुगर ऐड कर दो, बहुत सारी, ठीक है। जैसे मैंने इतना सारा अमाउंट डाल दिया है शुगर का। अब ये जो शुगर है ये ऑब्वियसली हमें पता है पानी में घुल जाएगी, डिजॉल्व हो जाएगी, ठीक है, which means ये पानी में इजीली सॉल्यूबल है। अब जब ये शुगर इसमें घुल गई पानी में, तो क्या ये जो हमारा लेवल है ये इंक्रीज करेगा? नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि जो पानी के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में ऑलरेडी कुछ स्पेस एग्जिस्ट कर रही है, उस स्पेस के बीच में जाके ही ये जो शुगर पार्टिकल्स हैं वो कलेक्ट हो रहे हैं, वो डिजॉल्व हो रहे हैं। तो बेसिकली जो शुगर है वो पानी में सॉल्यूबल है एंड वो कुछ एक्स्ट्रा स्पेस ऑक्यूपाई नहीं करेगी, because already जो वाटर के पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस एग्जिस्ट करती है, उस स्पेस में ही जो हमारे शुगर पार्टिकल्स हैं वो अकोमोडेट हो रहे हैं। Which means यहाँ पर से हमें क्लियरली समझ में आता है जितने भी मैटर एग्जिस्ट कर रहे हैं उनमें कुछ पार्टिकल्स हैं और उन पार्टिकल्स के बीच में हमेशा ही कुछ ना कुछ स्पेस होती है। यहाँ पर ज़्यादा स्पेस है, गैसेस में और ज़्यादा स्पेस होती है और सॉलिड्स के केस में जो स्पेस है वो थोड़ी रिड्यूस हो जाती है, बट स्टिल स्पेस एग्जिस्ट करती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आ जाते हैं। Particles of matter have, have नहीं आएगा, आर आएगा। Particles of matter are continuously moving. जो मैटर के पार्टिकल्स होते हैं हमेशा रैंडम डायरेक्शंस में मूव कर रहे होते हैं। एग्जाम्पल, अगर कभी भी जैसे धूप आई है, ठीक है, सुबह हुई, छोटी सी अगर रे आ रही है, ठीक है, तो उसमें आप देखते होंगे जो पार्टिकल्स हैं रैंडमली क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, तो वो एयर की बात है, ठीक है। हम सिमिलर, हम सिमिलरली क्या कर सकते हैं, लिक्विड में भी चेक कर सकते हैं। जैसे आप बॉइलिंग वाटर ले लो, ठीक है, वाटर को बॉईल करो, तो अब आप देखोगे जब आप पानी को बॉईल कर रहे हो ना, तो आपको पार्टिकल्स ऐसे मूव करते हुए दिखेंगे, है ना, घर में भी चेक कर सकते हो सिंपली। तो which means जो हमारे पार्टिकल्स हैं मैटर के, वो कंटिन्यूसली क्या कर रहे हैं, मूव करते जा रहे हैं।
इसके अलावा हम इंसेंस स्टिक को भी ले सकते हैं। इंसेंस स्टिक क्या होती है हमारे पास? अगरबत्ती। घर में अगरबत्ती जब आप जलाते हो तो देखते होगे ऐसा पाथ हमें विजिबल होता है कि पार्टिकल्स इस डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रहे हैं। तो which means यहाँ पर से भी हमें पता चल रहा है कि जो मैटर के पार्टिकल्स हैं वो कंटिन्यूसली मूव कर रहे हैं। एक तो नॉर्मली हम घर में देख सकते हैं जब धूप आ रही है, ठीक है, सुबह सुबह है, सुबह का टाइम है, छोटी सी रे आती है कैनोपी टाइप की, जैसे हमारे ट्रीज में एग्जिस्ट करती है फॉरेस्ट में, सेम उसी टाइप की हम घर में भी देख पाते हैं। हम अगरबत्ती जलाते हैं तभी भी हम देख सकते हैं, और जब हम वाटर को बॉईल कर रहे हैं तभी भी हम ये चीज़ को नोटिस कर सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आ जाते हैं यहाँ पर, और ये है हमारी थर्ड प्रॉपर्टी, थर्ड कैरेक्टरिस्टिक, जो कि है जो पार्टिकल्स हैं मैटर के वो अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को। There is always a force of attraction which is acting between the particles of matter, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल हम लेते हैं, आप किसी भी ऑब्जेक्ट को तोड़ने का ट्राई करो वो बहुत ही ईजिली नहीं टूटेगा। जैसे कि एग्जाम्पल, अगर आपने कोई भी ब्लॉक ले लिया, ठीक है, कोई ब्रिक ले लो या फिर आ, कोई टेबल ले लो, जो भी चीज़ आसपास दिख रही है आ, जिसमें ज़्यादा डैमेज ना हो, ठीक है, उसको तोड़ने का ट्राई करो, वो ईजिली नहीं टूटेगी। हाँ, जैसे पेंसिल है वो आप तोड़ सकते हो, बट उसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा। बहुत ही ईजिली तो कुछ भी नहीं टूटेगा। क्यों नहीं टूट रहा है? क्योंकि उन पार्टिकल्स के बीच में ऑलरेडी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, और आप इस फोर्स से ज़्यादा जब फोर्स लगाओगे तब जाके वो जो चीज़ है वो टूटेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो तीन स्टेट होती हैं, हमें पता है, लिक्विड, सॉलिड, गैस। मुझे बताओ सबसे ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसके पार्टिकल्स के बीच में एग्जिस्ट करता होगा? ऑब्वियसली सॉलिड, क्योंकि सॉलिड कोई भी अगर चीज है उसको तोड़ने के लिए मुझे सबसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद लिक्विड में इससे कम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहता है और गैसेस में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो लीस्ट रहता है, तभी तो जो पार्टिकल्स है वो रैंडम डायरेक्शंस में मूव करते हैं and they have a lot of space between them. तो गैशियस पार्टिकल्स के बीच में मैक्सिमम स्पेस रहती है जिसकी वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है, और सॉलिड्स की बात करें तो स्पेस मिनिमम है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, मैक्सिमम है। तो ये तीन जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं आई होप क्लियर हो गए होंगे, दे आर वेरी सिंपल. उसके बाद physical nature of matter, physical properties हम अभी पढ़ेंगे आगे चल के, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो उसके लिए हमें पहले पता होना चाहिए कि फिजिकल प्रॉपर्टी आखिरकार हम किसको कहते हैं। तो फिजिकल प्रॉपर्टी वो एस्पेक्ट होता है मैटर का जो कि हम ऑब्जर्व कर सकते हैं या फिर उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग इट्स नेचर और कॉम्पोजिशन। जैसे पानी है तो पानी का कॉम्पोजिशन H2O है, इसका कॉम्पोजिशन बिना चेंज करे जो प्रॉपर्टी को मैं ऑब्जर्व कर पा रही हूँ वो फिजिकल प्रॉपर्टी कहलाएगी, which means यहाँ पर कोई केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व नहीं होगी, ठीक है। It is independent of the amount of matter present. इसका मतलब है अगर मैंने पानी लिया, ठीक है, मैंने 10 मिलीलीटर लिया है, 10 लीटर लिया है, हज़ार लीटर लिया है, जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो तीनों में सेम होगी। यहाँ पर हमने क्या करा, यहाँ पर वॉल्यूम ज़्यादा ली है, ठीक है। अगर हम अमाउंट ऑफ मैटर की बात करें, यानी कि उसके वेट की बात करें, तो हम किसी सब्सटेंस की बात कर रहे हैं, जैसे हलवा ले लिया, ठीक है, तो 10 किलोग्राम में ले रही हूँ, ठीक है, 100 किलोग्राम में ले रही हूँ, या फिर सिर्फ 10 ग्राम ले रही हूँ, जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो हर केस में सेम ही आएगी, विच मीन्स जो फिजिकल प्रॉपर्टी होती है that does not depend upon the amount of matter कि कितना मैटर उसमें कंटेन्ड है, ठीक है, वो सब में क्या आएगी, सेम ही आएगी। क्लियर। फिर उसके बाद फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या क्या हैं हमारे पास, क्या एग्जाम्पल्स हैं। अपीयरेंस यानी कि वो कैसा दिख रहा है। पानी आप कम वॉल्यूम लो, कम वेट लो किसी भी चीज़ का, या फिर ज़्यादा वेट लो, या फिर ज़्यादा वॉल्यूम लो पानी की, एक ही जैसे दिखेगी, है ना। तो अपीयरेंस है हमारे पास एक फिजिकल प्रॉपर्टीज। कलर उसका क्या है, कलरलेस होता है, ठीक है, पानी। ओडर, स्मेल क्या है, जैसे इंसेंस स्टिक है, आपने एक छोटी सी स्टिक ली, एक बड़ी सी स्टिक ली, दोनों से खुशबू तो सेम ही आएगी, ठीक है। फिर डेंसिटी हमारे पास, texture, melting point, boiling point, solubility. आप चाहे कम पानी ले रहे हो चाहे ज़्यादा पानी ले रहे हो, बॉइलिंग पॉइंट हमारे पास 100 डिग्री सेल्सियस ही आएगा, बॉइलिंग पॉइंट चेंज नहीं होगा, ठीक है। एंड ऑल्सो सॉल्युबिलिटी, इसका मतलब घुलना। तो आप इतने पानी में चीनी घोलो या इतने पानी में चीनी घोलो, वो चीनी को घुलने में उतना ही टाइम लगेगा, ठीक है। तो आई होप यार ये प्रॉपर्टीज क्लियर हो गई होंगी। इनको थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। ये चीज़ हमने लास्ट वीडियो में देख ली थी, फिर भी रिवाइज करा देती हूँ। मैटर क्या होता है, कोई भी चीज़ जिसका मास है और वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, यानी कि उसकी कुछ ना कुछ वॉल्यूम होगी, ठीक है। एवरीथिंग जो कि हम टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं और हम स्मेल कर सकते हैं, वो क्या है, मैटर है, ठीक है। It is made up of tiny particles जिनको हम एटम्स कहते हैं। फर्दर आप इनको डिवाइड नहीं कर सकते हो और ना ही हम इनको देख सकते हैं थ्रू द नेकेड आईज, ठीक है, मतलब अपनी आंखों से हम इनको नहीं देख सकते, ठीक है। The particles of which the matter is comprised influence its state and properties. मतलब जैसे पानी है तो वो वाटर के पार्टिकल्स से बना है छोटे छोटे, कोई डिफरेंट सॉलिड है तो वो अलग पार्टिकल से बना होगा। जिन पार्टिकल से मिलके मैटर बना है वो उसकी फिजिकल और केमिकल दोनों प्रॉपर्टीज को क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है। जैसे पानी जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन दोनों एलिमेंट से मिलके बना है, है ना। फिर हमारे पास एच टू ओ टू, ये कुछ और है, तो इन दोनों की ही फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होंगी, डिफरेंट होंगी, अलग अलग होंगी। तो मैटर जिस टाइप के पार्टिकल से बना है वो ही इन्फ्लुएंस करता है कि उनकी क्या प्रॉपर्टीज होंगी, चाहे वो फिजिकल प्रॉपर्टीज हो चाहे वो केमिकल प्रॉपर्टीज हो, ठीक है। चलो, तो आई होप यार ये क्लियर हो गया होगा।
इनको डिटेल में बस यहाँ पर लिखा हुआ है जो मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि particles of matter have space between them, solubility of a substance ये हमें डिटरमाइन कराता है, ठीक है। ये अभी मैंने आपको बताया था, पानी में आप शुगर ऐड कर दो, जो लेवल है वो चेंज नहीं होगा। क्यों? बिकॉज जो पार्टिकल्स हैं शुगर के वो इंटर पार्टिकल स्पेसेस में जा रहे हैं बिटवीन द वाटर पार्टिकल्स, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। फिर particles of matter are always in motion, ठीक है, हमेशा वो रैंडम मोशन में होते हैं। और एक चीज़ देखो, अगर नॉर्मल मैंने पानी लिया है, ठीक है, और मैंने बॉइलिंग वाटर लिया है, मतलब यहाँ पर मैं कुछ हीट आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, आपको नहीं पानी को प्रोवाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हीट मैं प्रोवाइड कर रही हूँ तो आप देखोगे जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ही स्पीड से मूव करेंगे, जबकि यहाँ पर जो पानी है तो स्टैटिक रहता है ना जनरली, यहाँ पर हमें पार्टिकल्स उतना मूव करते हुए नहीं दिखते हैं क्लियरली, यहाँ पर जो स्पीड है पार्टिकल्स की वो बढ़ जाती है। यहाँ से मुझे क्या समझ में आता है, टेम्परेचर जब मैंने बढ़ाया तो जो स्पीड है वो भी क्या हुई, बढ़ी, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगी जब स्पीड यानी कि वेलोसिटी बढ़ेगी, ठीक है। So particles of the matter show continuous random movements due to the kinetic energy they possess. उनमें ऑलरेडी काइनेटिक एनर्जी होती है, बट वो जो काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ जाती है जब हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो और विगरस मोशन होता है और ज़्यादा स्पीड से वो पार्टिकल्स मूव करने लगते हैं। तो ये हो गया हमारे पास सेकेंड पॉइंट। थर्ड है, ये अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर तोड़ोगे तो आपको इस फोर्स को ओवरकम करना पड़ेगा, ठीक है। पाँच जूल अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उनके बीच में, तो आपको इससे ज़्यादा यानी कि छः जूल, दस जूल ये फोर्स लगाना पड़ेगा उस चीज़ को तोड़ने के लिए, ठीक है। तो बस यार ये सिंपल हो गया। देन डिफ्यूजन। अब डिफ्यूजन भी एक टर्म आता है, ये क्या है? डिफ्यूज होने का मतलब एक दूसरे में घुल जाना। जैसे कि अगर पानी लिया, ठीक है, आपने उसमें के एम एन ओ फोर डाल दिया जो कि पिंक कलर का होता है, तो वो जो पिंक कलर है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, वो डिफ्यूज हो जा रहा है मतलब, ठीक है। सिमिलरली आप अगर इंक डाल रहे हो पानी में, तो इंक भी कंप्लीटली uh, क्या हो जाती है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। पानी फिर हमें ब्लू कलर का दिखने को आ, दिखने को लगता है, मतलब देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, when the particles of matter they intermix on their own, खुद में ही वो मिक्स हो जा रहे हैं। इंटरमिक्स का मतलब कि आपस में दोनों ही घुल मिल रहे हैं, ठीक है, with each other the phenomena is called diffusion. जैसे कि जो इंक है वो स्प्रेड हो जाती है पानी में, ठीक है। During diffusion the particles occupy the inter particle spaces. ये हमने जो स्टार्टिंग में देखा था ना कि उनके बीच में स्पेस है, तो अगर हम शुगर डाल रहे हैं, के एम एन ओ फोर डाल रहे हैं, तो वो घुल जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर भी वही चीज़ हो रही है कि ये जो के एम एन ओ फोर के पार्टिकल्स हैं या इंक के पार्टिकल हैं, वो जो वाटर के बीच में, वाटर के पार्टिकल्स के बीच में इंटर पार्टिकल स्पेस है वहीं पर जा रहे हैं, ठीक है। The rate of diffusion increases with increase in the temperature. देखो डिफ्यूज जो है हमारे पास शुगर पार्टिकल्स भी हो रहे हैं, है ना। तो जैसे ही अगर मैंने नॉर्मली एक बीकर लिया, उसमें चीनी डाल दी, ठीक है, पानी तो उसमें था ही, उसमें चीनी डाल दी, दूसरे को मैंने क्या करा, एक कंटेनर में पानी लिया, उसमें चीनी डाली और उसको हीट अप कर दिया। बताओ कहाँ पर जल्दी घुलेगी चीनी, जहाँ पर मैंने हीट प्रोवाइड करी है, क्योंकि वही चीज़ है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, सो रेट ऑफ डिफ्यूजन भी हमारा बढ़ेगा। So rate of diffusion increases with the increase in temperature due to increase in kinetic energy, क्योंकि जब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, जिसकी वजह से डिफ्यूजन का रेट भी हमेशा इंक्रीज होता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। अब यहाँ पर जो टॉपिक है देखो उसको तो हमने पढ़ लिया है अच्छे से। तीन हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। सबसे पहला, particles of matter have space between them, वो कंटिन्यूसली मूव करते हैं, रैंडम मोशन में होते हैं। एंड थर्ड कि पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करता है। ठीक है, अब क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। ये रहा पहला question, which of the following are matter. ठीक है, चेयर, देखो चेयर में ऑब्वियसली पार्टिकल से बना हुआ है, है ना, चेयर है, टेबल है, ये सब पार्टिकल से बने हुए हैं, सो ये डेफिनेटली मैटर है। एयर, एयर में भी हमारे पास पार्टिकल्स हैं जिनको हम देख भी पा रहे हैं, which means ये भी हमारे पास मैटर है। लव, क्या प्यार को हम देख सकते हैं? नहीं, उसको तो बस हम फील कर पाते हैं ना कि मम्मी पापा हमसे प्यार करते हैं, हम मम्मी पापा से प्यार करते हैं, तो वो हम सिर्फ देख पा रहे हैं, फील कर पा, सॉरी देख नहीं पा रहे हैं, फील कर पा रहे हैं। ठीक है, जो एब्स्ट्रैक्ट हमारे पास चीज़ें हैं तो उनको हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हैं, फील कर रहे हैं। वी कैन नॉट सी, हम देख नहीं पा रहे हैं ना, प्यार को हम स्मेल कर सकते हैं, है ना, नहीं कर सकते ना, तो विच मीन्स ये हमारे पास मैटर नहीं है। स्मेल, अब कई लोग सोचते हैं कि स्मेल भी तो हमारे पास मैटर नहीं है, बट स्मेल मैटर है। क्यों है? देखो, कोई भी चीज़ अगर मैं सूंघ पा रही हूँ, स्मेल कर पा रही हूँ, तो ऑब्वियसली पार्टिकल्स ट्रैवल करके आए होंगे तभी तो मैं उसको स्मेल कर पा रही हूँ ना। जैसे मान लो दूसरे कमरे में मम्मी खाना बना रही है, छोले बन रहे हैं, ठीक है, तो मुझे पता चल जाएगा कि उधर छोले बन रहे हैं। क्यों? क्योंकि हवा के साथ वो जो पार्टिकल्स हैं वो आ रहे हैं एंड मेरे नाक में जा रहे हैं, तब जाके मुझे फील हो रहा है, मुझे स्मेल आ रही है कि हाँ वहाँ पर कुछ बन रहा है। तो स्मेल जो है वो मैटर है, ठीक है। जो सेंस ऑफ स्मेल है ये मैटर नहीं है, ठीक है। स्मेल जो है वो डेफिनेटली मैटर है, बट जो हमें फीलिंग आ रही है, सेंस का मतलब फीलिंग ही तो हुई एक तरीके की, तो जो सेंस ऑफ स्मेल है वो हमारे पास मैटर नहीं है, क्योंकि ये फीलिंग के अंदर आ जाएगा, है ना। और हमने कहा हम सिर्फ फील कर पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो चीज़ हमारे पास क्या है, मैटर नहीं है। तो smell is definitely matter. Hate, hate को हम सिर्फ फील कर सकते हैं, देख नहीं सकते हैं, सूंघ नहीं सकते हैं, ठीक है, तो ये भी हमारे पास मैटर नहीं है। आमंड्स ऑब्वियसली मैटर है। थॉट, अगेन देखो थॉट जो है वो हमारे दिमाग की चीज़ है, हम सोच पा रहे हैं, क्या हम उसको देख पा रहे हैं, क्या वो मैटर पार्टिकल से बना है? नहीं, है ना। तो विच मीन्स थॉट हमारे पास अगेन मैटर नहीं है।
कोल्ड, अगेन कोल्ड, हमें ठंडा लगता है, हमें गर्म लगता है, तो क्या ये हमारे पास फीलिंग्स हैं या फिर हम इनको देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? नहीं ना, ये सिर्फ क्या है, ये सिर्फ हमारे पास फीलिंग्स हैं, तो ये भी हमारे पास मैटर नहीं है। लेमन वाटर ऑब्वियसली पानी है, उसमें लेमन डाला है, तो ये भी हमारे पास मैटर है। स्मेल ऑफ परफ्यूम, अगेन देखो हमें फील हो रहा है ना कि परफ्यूम है, परफ्यूम जब आप छिड़कते हो तो ऑब्वियसली वो लिक्विड है ना अंदर, तो वो क्या है, मैटर है। फिर आप छिड़क रहे हो, फिर उसके जो पार्टिकल्स हैं वो स्प्रे हो रहे हैं, जिसकी वजह से हमें खुशबू आ रही है, तो ऑब्वियसली ये भी क्या है, मैटर है ना। तो यहाँ पर I hope ये कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा कि स्मेल और स्मेल ऑफ परफ्यूम या किसी भी और चीज़ की स्मेल या फिर ओडर, ये सब हमारे पास क्या है, मैटर होते हैं, बट जो सेंस ऑफ स्मेल है वो हमारे पास मैटर नहीं होता है, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पर प्रॉपरली लिखा भी हुआ है। फिर give reasons for the following observation, the smell of hot sizzling food reaches you several metres away, ठीक है, but to get the smell from cold food you have to go close, ठीक है। बहुत सिंपल रीजन है, क्योंकि आपको पता है हॉट सिजलिंग फूड में जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है सो जो स्पीड होगी पार्टिकल्स की वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, यानी कि kinetic energy of the particles ज़्यादा होगी, जिसकी वजह से वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाएंगे। स्पीड ज़्यादा है सो ऑब्वियसली डिस्टेंस ज़्यादा कवर होगा, है ना। ऑन the other hand अगर हम कोल्ड फूड की बात करें तो यहाँ पर टेम्परेचर कम है तो स्पीड ऑफ द पार्टिकल्स भी कम होगी, तो हमें आ, पास में जाना पड़ेगा क्योंकि इस फूड ने कम डिस्टेंस कवर करा है, इस फूड की स्मेल ने बेसिकली कम डिस्टेंस कवर करा है। क्लियर हो गया? चलो next, A diver is able to cut through water in a swimming pool. Which property of matter does this observation show? देखो हमारे पास लिक्विड है, पानी है, अब हमें पता है पानी में हम स्विमिंग कर पाते हैं, भले ही हमें थोड़ा फोर्स लगाना पड़ता है ना आगे की डायरेक्शन में। मान लो पानी की डायरेक्शन इस साइड को है और मुझे आगे जाना है तो मुझे एक्स्ट्रा फोर्स यहाँ पर लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो शो हो रही है, कौन सी प्रॉपर्टी शो हो रही है कि जो पार्टिकल्स हैं of water they have force of attraction, है ना, particles of water have force of attraction acting between them, या फिर हम सिंपली कह सकते हैं कि जो भी मैटर पार्टिकल्स हैं दे अट्रैक्ट ईच अदर, ठीक है, दे अट्रैक्ट ईच अदर, या फिर हम इस तरीके से कह सकते हैं कि they have force of attraction acting between them. Clear है? चलो ठीक है, तो यहाँ पर यही हमने मेंशन कर रखा है answer. What are the characteristics of the particles of matter? Very very simple, तीन हमने अभी देखे थे। सबसे पहला क्या था कि particles of matter have space between them, constant motion में होते हैं, कंटिन्यूअस मोशन में होते हैं, they attract each other which means उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। एक और है, All matter is composed of very small particles which can exist independently. वो जो स्मॉल पार्टिकल्स हैं, टाइनी पार्टिकल्स हैं, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर जो पार्टिकल है उसको मॉलिक्यूल बनाने की या मैटर के फॉर्म में एग्जिस्ट करने की ही ज़रूरत पड़े, नहीं, वो इंडिपेंडेंटली भी एग्जिस्ट कर सकता है। ठीक है, तो यार ये सारे क्वेश्चंस भी हमने देख लिए हैं और जो पूरा टॉपिक था वो भी हमने देख लिया है। तो आई होप यार ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है सो डेफिनेटली यार कमेंट बॉक्स में नीचे पूछ सकते हो। आई होप ये सीरीज आप लोगों को पसंद आ रही है। ऐसे ही अगर class 9th की और भी वीडियोस चाहिए हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर आप क्लास 10th में हो सो अपने जूनियर्स के साथ इन वीडियोस को शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन यार बाय एवरीवन, अपना ख्याल रखना।